Welcome back friends, जैसा कि आप जानते हैं मैं आपके साथ डेली फाइव स्टॉक लेकर आता हूं जो कि आप उसमें intraday करके या फिर swing trade के लिए अगर मौका मिले तो swing trade करके आप वन वीक के अंदर काफ़ी अच्छी अर्निंग कर सकते हैं। तो जैसा कि मैं आप जानते हैं मैं आपको ये सारे स्टॉक जो है डायरेक्टली चार्ट पे कंफर्मेशन क्लियर करता हूँ और आपको बताता हूँ और कंफर्म कराता हूँ कि आपको कौन से कैंडल के साथ इस शेयर में एंट्री करनी चाहिए। तो चलिए बिना डाउट्स के और बिना देरी के मैं आपको स्टॉक्स पर लेकर चलता हूँ। तो आप वीडियो में एंड तक बनी रहें। आपको सारी कंफर्मेशन के लिए अगर आपको कहीं भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्टिंग गाइस आप देख सकते हैं जैसा कि मैंने आपके सामने जो है पीएनबी हाउसिंग finance का चार्ट लगा रखा है जो कि वन डे कैंडल के साथ, और आप देखें तो रेगुलर जो है करीब तीन दिनों की यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद इसमें आपको अप के सिग्नल्स मिले हैं और अभी आपको लास्ट कैंडल के साथ इसमें आपको बुलिश के और गैप अप के ओपनिंग के साथ आपको यहाँ पे बुलिश का कैंडल देखने को मिला। काफ़ी ऊपर शेयर प्राइस गया था लेकिन वापस से डाउन थोड़े देखने को मिले हैं। तो गाइस जैसा कि अगर देखें तो यहाँ पे डाउन के चांसेस आपको ये भी हो सकता है कि ये जो है हाई प्राइस अभी का अभी का नज़दीकी है जो कि सिक्स हंड्रेड थर्टीन का इसने जो क्रिएट किया है उसके ये ब्रेक करना चाह रहा था। यहाँ पे सेलर थोड़े समय के लिए हावी होते नजर आ रहे हैं, तो आप थोड़ा वेट कर सकते हैं सिग्नल के लिए, आपको बुलिश के चांसेस मिल सकते हैं क्योंकि इसमें लगातार अभी देखें तो इस काफ़ी समय से इसमें हायर हाई के काफ़ी क्लियर फॉर्म देखने को नजर आ रहे हैं। अगर थोड़ा पीछे चलो और मैं आपको वन वीक को चार्ट पर लेकर चलूँ और कंफर्म कराऊँ इसके टारगेट्स क्या हो सकते हैं, आपको उस समय इंटर करना चाहिए या फिर नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं वन वीक के कैंडल था, जैसा कि मैंने आपको बताया इसमें काफ़ी हाई जो बनाया था उसके बाद जो है थोड़ी सी आपको यहाँ पे बीएस कैंडल देखने को मिली थी। उसी तरह आप देख सकते हैं काफ़ी जो है डाउन के बाद इसने रिवर्सल आपको दिया है, तो थोड़े समय के लिए आपको वहाँ पे अब काफ़ी ऊपर गया तो अप डाउन मिलने के चांसेस बन रहे थे। देख सकते हैं जो कि 260 पे 62 पे इसने जो है अभी का नज़दीकी लो बनाया है, सबसे ज़्यादा लो अभी देखने को मिल रहा है जो कि इसने लो बनाया है। ये आप देख सकते हैं मई 2022 का आप देख सकते हैं 262 का इसमें आपको यहाँ पे लो देखने को मिल रहा है। जो कि इसका आप हाई प्राइस की अगर बात करें तो इसका हाई प्राइस जो था वो 764 पे नज़र आ रहा था। उसके बाद शेयर में काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली थी और जो है उसके बाद रिवर्सल जो देखा आप देख सकते हैं रेगुलर अप के सिग्नल्स आपको इसमें नज़र आ रहे हैं। तो गाइस ऐसा नहीं है कि आपको अगले दिन भी आपको सिग्नल मिलते ही वापस से ये हाई को भी ब्रेक कर देगा, तो ऐसा हो सकता है, लेकिन आपको थोड़ा वेट करना होगा, उसके बाद ही आपको ये हाई को ब्रेक करते हुए आपको बड़ी profit देगा। जैसा कि अगर बात करें सिग्नल्स की तो गाइस यहाँ पे एक छोटा कह सकते हैं आपको कि यहाँ पे एक जो है टारगेट क्रिएट हो रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इसने आने के बाद वापस से थोड़े समय के लिए रिवर्सल के चांसेस मिले थे, वापस फिर डाउन आया और फिर से यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि रिवर्सल हुई थी और लेकिन वापस से फिर से यहाँ पे डाउन ट्रेंड नजर आए थे। तो गाइस यहाँ पे आपको कह सकते हैं उसी तरह यहाँ पे भी आपको यहाँ पे डाउन देखने को मिला है। तो एक यहाँ पे सपोर्ट बन रहा है और जो कि इसको अभी टारगेट बना करके और ब्रेकआउट करता हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन आपको इसने टारगेट को हिट किया है तो यहाँ पे इसको रेस्पेक्ट करता हुआ थोड़ा समय के लिए आपको बीरस देखने को मिला, जैसे कि मैंने आपको थोड़े बत-, देर पहले बताया है वन डे के कैंडल के साथ। तो आप थोड़ा वेट करें, जैसे आपको सिग्नल मिले आप उसके बाद इस शेयर में एंटर करें, आपको अच्छी टारगेट मिल सकती है। अगर बात करें थोड़े समय के लिए टारगेट की तो गाइस जैसा कि इसने अभी का नज़दीकी जो हाई बनाया था सिक्स हंड्रेड थर्टी का। अगर ये इसको ब्रेक करता है तो आप इसमें इंटर करें, आपको एक अच्छी profit मिल सकती है। तो गाइज इसके बाद की अगर बात करें तो गाइस यहाँ पे आपको एक बड़ी टारगेट के चांसेस नज़र आ रहे हैं, जो कि आप देख सकते हैं बड़ी हाई के साथ इसके टारगेट मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर रहा हूँ, जो कि 730 पे नज़र आ रही है। तो गाइस आप थोड़ा वेट करें तो एक बड़ी profit निकाल सकते हैं, क्योंकि चांसेस की अगर बात करें तो ये अभी का हाई प्राइस जो कि 1417 गया था, उसके बाद शेयर में लगातार गिरावट देखने को मिली थी, जो कि नज़दीकी हाई का मैंने आपको यहाँ पे टारगेट दिया है। तो गाइज़ यहाँ पे जो है इसमें हायर हाई के फॉर्म नज़र आ रहे हैं, इसने ऊपर जाने के चांसेस बनाए थे, लेकिन शेयर में फिर से गिरावट देखने को मिली थी, उसके बाद फिर से रिवर्सल की है। तो गाइज़ अब जाने के चांसेस क्लियर हो रहे हैं। तो गाइज़ ऐसा नहीं है कि आपको लगातार शेयर में गिरावट ही देखने को मिलेगी, आपको यहाँ पे अप के चांसेस भी मिल सकते हैं। चलिए मैं आपको एक और टारगेट कंफर्म करा ही देता हूँ। अगर थोड़े समय के लिए अगर इसको ये ब्रेक करके आगे बढ़ता है, अगर आप थोड़े समय तक इसमें वेट करते हैं तो एक बड़ी profit जो कि एट हंड्रेड थर्टी वन की टारगेट आपको नज़र आ रही है, यहाँ तक भी ये जा सकता है। अगर बात करें डाउन की तो यहाँ पे थोड़ा वेट कर लें, अगर आपको बीरिश कैंडल नज़र आ रही हो तो जैसे ही आपको कंफर्म सिग्नल मिले आप इस शेयर में एंटर करें। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं नेक्स्ट स्टॉक मैंने आपके सामने जो है ग्रेट ईस्टर्न एस एच I का जो है मैंने आपके सामने जो है चार्ट लगा रखा है। आप देख सकते हैं वन डे कैंडल के साथ लगातार जो है ये अभी आपको यहाँ पे क्लियरली वन वीक से आपको यहाँ पे बुलिश कैंडल ही नजर आ रहा है। अगर बात करें आज के कैंडल की और लास्ट कैंडल की तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लगातार इसमें गैप अप ओपनिंग ही हर कैंडल्स में अभी देखने को मिल रही है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नज़दीकी हाई का जब देख सकते हैं काफ़ी क्लियरली नज़दीकी हाई को ये लगभग टच करता हुआ नज़र आ रहा है। तो गाइस यहाँ पे अब थोड़े समय के लिए बी रिस्क के भी चांसेस आपको मिल सकते हैं, क्योंकि आप देखें तो शेयर प्राइस काफ़ी ऊपर भी गया था जो कि 784 पे पहुंचा था, लेकिन वापस से उसके बाद शेयर में थोड़ी डाउन देखने को मिल रही है, लेकिन फिर भी अभी बुलिश में ही ये कैंडल नज़र आ रहा था। आप अगले दिन का वेट करें, जैसे ही आपको अगर सिग्नल मिले आप चाहें तो उसमें एंटर करें, लेकिन आप थोड़ा वेट भी करें तो ज़्यादा बेटर हो सकता है, क्योंकि शेयर प्राइस हाई गया है तो आप 791 तक का वेट करें। अगले दिन अगर ये इसे ब्रेक करके आगे की ओर बढ़ता है बुलिश कैंडल के साथ तो आप इसमें एंटर करें, आपके लिए बेटर हो सकता है। क्योंकि अगर सिग्नल की बात करेगा इस तो मैं आपको थोड़ा वन वीक के चार्ट पर लेकर चलता हूँ और आपको कंफर्म कराता हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं शेयर प्राइस जो है काफ़ी क्लियरली आप देख सकते हैं 176 के बाद जो इसमें रिवर्सल मिली है, लगातार इसमें आपको अप के सिनेरियो नज़र आ रहे हैं। आप देख सकते हैं क्लियरली यहाँ पे जो है 425 पे इसने थोड़ी सी ब्रेकडाउन यहाँ पे देखने को मिला था और उसके बाद इसने सपोर्ट 293 के लिए थी, वापस इसने दो दो बार सपोर्ट इसको अचीव किया और उसके बाद फिर लगातार इसमें हायर हाई के सिनेरियो देखने को मिले। और जो कि नज़दीकी यहाँ पे बात करें हाई की तो हाई से थोड़ा सा पहले जो कि इसको ब्रेकआउट करके अभी हाई बनाया है, तो यहाँ तक यह शेयर प्राइस आया था। उसके बाद फिर से थोड़े समय के लिए रिवर्सल में यानी कि शेयर में डाउन देखने को मिला। 571 के बाद इसमें अभी रिवर्सल देखने को मिल रही है और आप देख सकते हैं काफ़ी क्लियरली जो है वन वीक के साथ इसमें वॉलेटिलिटी देखने को मिली। बीरिश एंड बुलिश का कॉम्बिनेशन के साथ ये जो शेयर प्राइस लगातार ऊपर की तरफ जाता नजर आ रहा है। तो गाइस आपको थोड़ा वेट करना होगा, जैसे ही आपको कंफर्म सिग्नल मिलने, जैसा कि मैंने आपको टारगेट बताया, अगर वो टारगेट को ये ब्रेक करता है तो आप इस शेयर में इंटर करें। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। तो मैं आपको वन डे का चार्ट पे कंफर्म कराता हूँ। जैसा कि नेक्स्ट स्टॉक आप देख सकते हैं, मैंने आपके सामने जो है ओरिएंट इलेक्ट्रिक लिमिटेड का चार्ट लगा रखा है। ये जो है यहाँ पे टारगेट हिट करता हुआ और यहाँ पे बीरिश कैंडल आपको अभी ये प्रोवाइड करा रहा है। जैसा कि अगर सिग्नल को देखेगा तो सिग्नल आप देख सकते हैं कि लगातार जो है यहाँ पे कंसोलिडेशन, हम हमेशा देख सकते हैं यहाँ पे जो कि इसने सपोर्ट 258 के सपोर्ट को, सॉरी गाइस 200, हाँ, 258 के जो है सपोर्ट को अचीव करने के बाद वापस रिटर्न ले रहा था और ये 284 के बीच में रेगुलर कंसोलिडेशन देखने को मिला। और साथ ही कंसोलिडेशन लाइन में आपको यहाँ पे कंफर्म कराऊँ तो 272 पे जो है इसमें आपको बड़ी कंसोलिडेशन देखने को मिली। आप देख सकते हैं फर्स्ट टाइम यहाँ पे भी एक कंसोलिडेशन देखने को मिला, ये गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं जून 2022 के आसपास में। और फिर इधर देखें तो यहाँ पे भी करीब करीब 2 मंथ्स का कंसोलिडेशन यहाँ पे देखने को मिला जो कि अक्टूबर 2022 में। और फिर इधर नज़दीकी में आपको करीब बताऊँ तो ये करीब मार्च में आपको मार्च टू आप देख सकते हैं मार्च में आपको यहाँ पे भी कंसोलिडेशन लगभग 1 मंथ का देखने को मिला है। तो गाइस इसके बाद जो है कंसोलिडेशन के बाद शेयर प्राइस ऊपर नहीं गया, बल्कि आपको पता है कि कंसोलिडेशन के बाद शेयर में या तो डाउन या फिर आपके सिग्नल्स मिलते हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं कंसोलिडेशन के बाद इसने सपोर्ट को हिट किया और उसके बाद शेयर में लगातार बड़ी डाउन के साथ जो है बीयर कैंडल बनाता हुआ चला आया और वापस से इसने सपोर्ट जो है 261 की ली थी, उसके बाद अभी रिवर्सल दी है। तो गाइज यहाँ पे भी आप देख सकते हैं थोड़ी कंसोलिडेशन आपको शेयर में देखने को मिल रही है। उसके बाद मूवमेंट जो है अप का सिग्नल प्रोवाइड किया और आप देख सकते हैं यहाँ पे बन रहे एक सपोर्ट को ये टारगेट बनाता हुआ अभी नजर आ रहा है और इसको ये हिट करता हुआ बीरिश कैंडल देखने को मिल रहा है। तो गाइस अगले दिन आपको आपके भी चांसेस मिल सकते हैं, अगर बुलिश कैंडल मिलता है तो आप अगले दिन इंटर करें या फिर कंफर्मेशन के लिए एक कैंडल और वेट कर सकते हैं, उसके बाद आप इस शेयर में इंटर करें। कंसोलिडेशन के बाद शेयर में गिरावट आई थी, उसके बाद इसमें रिवर्सल आई है, तो आप जाने के चांसेस काफ़ी हद तक आपको क्लियर हो रहे हैं। चलिए मैं आपको थोड़ा 1 वीक के चार्ट पर लेकर चलता हूँ और आपको कंफर्म कराता हूँ। देखिए ये गाइस शेयर प्राइस काफ़ी इसका अप था, जो कि मैं आपको कंफर्म कराऊँ 407 का इसका शेयर प्राइस था। उसके बाद शेयर में गिरावट आई थी और एक बड़ी रिवर्सल अभी मिली है, तो अब जाने के भी चांसेस हो सकते हैं क्योंकि कंसोलिडेशन के बाद ये शेयर प्राइस अभी अभी यहाँ से निकला है, तो क्लियरली आपको सिग्नल मिल सकते हैं क्योंकि 1 वीक में भी अभी आपको यहाँ पे बुलिश कैंडल ही देखने को मिल रहा है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ बढ़ते हैं। गाइस मैं आपको 1 डे कैंडल पर लेकर चलता हूँ। तो आप देख सकते हैं नेक्स्ट स्टॉक मैंने आपके सामने जो है जनरल इंश्योरेंस का जो है चार्ट लगा रखा है वन डे कैंडल के साथ, जो कि अभी आपको ये बीरिश कैंडल दे रहा है। लेकिन आप यहाँ पे थोड़ा फोकस करें तो आपको यहाँ पे कंसोलिडेशन भी आपको देखने को मिल रही है।
जो कि रेगुलर 190 और 178 के बीच में आपको करीब यहाँ आप देख सकते हैं जून टू जुलाई गाइज आप वन मंथ का इसमें आपको कंसोलिडेशन देखने को यहाँ पे मिल रहा है। उसके बाद अभी अभी शेयर निकलना चाह रहा है, लेकिन आपको यहाँ पे बीरिश कैंडल नज़र आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे एक टारगेट हिट करता हुआ अभी ये शेयर में नज़र आ रही है। गाइज ये टारगेट हिट कर रहा है तो गाइज इसको रिस्पेक्ट करता हुआ यहाँ पे थोड़े समय के लिए profit बुकिंग और बीरिश कैंडल नज़र आता है। उसके बाद आपको हो सकते हैं बायर्स काफ़ी हद तक हावी नजर आए। कंसोलिडेशन के बाद शेयर प्राइस इसने टारगेट को हिट किया तो ब्रेक करने के भी चांसेस बन सकते हैं, क्योंकि अगर देखें तो गाइस आप देख सकते हैं 204 का शेयर प्राइस इसका चल रहा था। शेयर में काफ़ी बड़ी गिरावट आई थी, जो कि 128 के बाद इसने बड़ी रिवर्सल दिया, यानी कि 128 का इसने सपोर्ट लिया और उसके बाद क्लियर रिवर्सल देखने को मिली। शेयर प्राइस जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं वन डे कैंडल साथ फोर्थ मई 2022 को इसने काफ़ी बड़ा सिग्नल दिया, बुलिश कैंडल काफ़ी ऊपर तक शेयर प्राइस गया और ये जो है आप यहाँ पे देखें करीब थर्टी रुपीज़ का इसने करीब अप बनाया था। उसके बाद शेयर में थोड़ी डाउन देखने को मिली, लेकिन फिर से अप के सिग्नल देखने को मिल रहे हैं। तो गाइस यहाँ पे कंसोलिडेशन के बाद आपको अप के सिग्नल चांसेस मिल सकते हैं, थोड़ा आप वेट करें। बुलिश कैंडल मिले तो आप इस शेयर में इंटर करें। और अगर कंफर्मेशन की बात करें तो गाइस कंफर्मेशन जैसा कि मैंने आपको बताया टारगेट को हिट करता हुआ इसको ब्रेक करता हुआ आगे की ओर बढ़ता है तो आप इस शेयर में इंटर करें। अगर थोड़ी कंफर्मेशन के लिए आप थोड़ा वेट भी करते हैं तो आपके लिए बेटर हो सकता है, थोड़ा वेट करें, उसके बाद आप शेयर में इंटर करें। चलिए मैं आपको इसका वन वीक के साथ इसका थोड़ी चार्ट और एनालाइज कंफर्म करा देता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं इधर जैसा कि मैंने आपको हाई बताया था, नज़दीकी हाई 203 का बनाया था, लेकिन एक बड़ी हाई मैं आपको कंफर्म करूँ तो इसने जो है हाई प्राइस 243 का देखने को मिल रहा है। उसके बाद शेयर में गिरावट आई थी और रिवर्सल भी देखने को मिले थे, जैसे कि इसमें नज़दीकी हाई जैसा कि मैंने आपको बताया उसको भी अचीव किया था। तो उसके बाद शेयर में फिर से गिरावट देखने को मिले थे और फिर से अभी अभी आपको ये शेयर निकल रहा है, तो अब जाने के चांसेस भी बन सकते हैं। टारगेट हिट कर रहा है तो यहाँ पे इस अप के चांसेस क्लियर हो सकते हैं, तो आप थोड़ा वेट करें और वॉच लिस्ट में ज़रूर ऐड करें, आपको कंफर्मेशन के साथ बड़ी profit आप इसमें निकाल सकते हैं। चलिए मैं आपको इसका सेकंड टारगेट कंफर्म कराता हूँ। अगर ये यहाँ से निकलता है तो थोड़े समय के लिए इस 200 का जो टारगेट मैं आपने आपको क्लियर किया है, यहाँ तक भी जाने के बाद थोड़े समय के लिए आपको कंसोलिडेशन के साथ बीयर कैंडल देखने को मिले तो आपको पैनिक नहीं होना है, थोड़ा वेट करना है, आपको फिर से सिग्नल के चांसेस मिल सकते हैं थोड़ी कंसोलिडेशन के बाद, जिस अनुसार यह शेयर प्राइस हमेशा चलता आ रहा है। चलिए देखते हैं अगर ये उसको भी ब्रेक करता हुआ आगे बढ़ता है तो इसके टारगेट्स और क्या हो सकते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया इसके टारगेट जो है 219 के एक नज़र आ रही है, जो कि एक बड़ी profit आप निकाल सकते हैं। तो आप इस शेयर में को बाई करने के बाद थोड़ा वेट करें, एक बड़ी profit आपको मिल सकती है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक की तरफ देखते हैं। जैसा कि मैंने कहा आपको वन डे कैंडल के साथ स्टार्टिंग कंफर्म करा रहा हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आपके सामने जो है कैपलिन पॉइंट लेबर का चार्ट लगा रखा है, जो कि वन डे कैंडल साथ ये जो है अभी आपको पिछले डे बुलिश बल्कि अभी आपको बियरिश कैंडल नजर आ रहा है, लेकिन आप देख सकते हैं गैप अप ओपनिंग ही लगातार शेयर में नजर आई थी। शेयर प्राइस आज की बात करें तो पिछले कैंडल से नीचे क्लोज होता हुआ नजर आया है।
अगर बात करें अगले दिन की, तो जैसा कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, कंसोलिडेशन के बाद आपको थोड़े समय के लिए बीरिश कैंडल नजर आता है और एक तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसने टारगेट भी हिट किया है। तो गाइस टारगेट हिट किया तो जैसा कि मैंने आपको रेगुलर बताते आया हूँ मैं कि टारगेट हिट करने के बाद इसको थोड़े समय के लिए रिस्पेक्ट ज़रूर करता है शेयर में, थोड़े समय के लिए बीरिश कैंडल नज़र आता है, तो आपको थोड़ा वहाँ पे वेट करना है, पैनिक नहीं होना है, आपको थोड़ा वेट करें। अगर सिग्नल वापस से कंफर्मेशन के साथ मिलती है तो आप उस शेयर में कम ही क्वांटिटी के साथ इंटर करें और जैसे ही ये अपना हाई नज़दीकी हाई जो कि इसने 831 का बनाया है, अगर ये इसको ब्रेक करके आगे की ओर निकलता है तो आप इसमें इंटर करें, एक बड़ी profit आपको मिल सकती है। चलिए मैं आपको इसका जो है टारगेट लाइन क्लियर करता हूँ। 831 के टारगेट को अगर ये ब्रेक करता है अगले दिन बुलिश कैंडल के साथ तो आप इसमें इंटर करें। अगर बात करें डाउन की, तो गाइस जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, ये रेगुलर जो है अभी 581 के बाद इसने जो रिवर्सल दी है, लगातार इसमें हायर हाई के सिनेरियो नजर आए हैं। अभी ही आपको लगभग वन मंथ का यहाँ पे कंसोलिडेशन शेयर में देखने को मिल रहा है। तो डाउन की अगर आपको थोड़ी लग रही है तो आप 799 तक आप रुक सकते हैं। अगर ये इसके नीचे की तरफ जाता है तो आप इसे इग्नोर करें, लेकिन यहाँ से अगर वापस से रिवर्सल मिलती है तो आप 831 का वेट करें, यानी कि 831 के टारगेट का वेट करें। अगर ये ब्रेकआउट करता है तो आपको इसमें एंटर करना चाहिए, एक बड़ी profit आपको मिल सकती है। चलिए अगर टारगेट की बात करें तो मैं आपको वन वीक के चार्ट पर लेकर चलता हूँ, आपको कंफर्म कराता हूँ। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने आपके सामने वन वीक का चार्ट लगा रखा है। इसका अगर बात करें हाई प्राइस की, यानी कि इसके बन रहे नए टारगेट्स की, तो गाइस यहाँ पे इसके बन रहे नए टारगेट्स जो कि 881 की नज़र आ रही है। लेकिन यहाँ पे प्राइस एक्शन को अगर थोड़ा फोकस करें और देखेगा तो ये शेयर प्राइस जो है 1033 का था, शेयर में काफ़ी बड़ी गिरावट आई और यहाँ से 687 से इसने रिवर्सल भी दिए, वापस से अपने हाई प्राइस के नज़दीक जाता हुआ नजर आया। 105 का इसने हाई बनाया, लेकिन उसके बाद जो शेयर में गिरावट आई लगातार एक बड़ी आपको यहाँ पे गिरावट देखने को मिली और इसने तीन तीन बार जो है ये सपोर्ट को अचीव किया जो कि सिक्स हंड्रेड फाइव फिफ्टी फाइव का नज़र आ रहा है। शेयर में थोड़ी अप जाने के चांसेस हुई थी, लेकिन अभी अभी जो टारगेट मैं आपको क्लियर कराया हूँ वहाँ तक ये जाने के बाद वापस से शेयर में बड़ी गिरावट देखने को मिली और जो पिछले सपोर्ट को भी ब्रेक करता हुआ ये 583 तक आया था, उसके बाद इसने अभी रिवर्सल दी है। कंसोलिडेशन के बाद अभी आपको वन वीक के कैंडल के साथ इसमें आपको बुलिश कैंडल दिख रहा है, तो आपको यहाँ पे वेट ज़रूर करना चाहिए। मैं तो यही कहूँगा कि अगर आप वेट करते हैं तो आपको एक बड़ी profit के सिग्नल मिल सकते हैं, आप इसमें एक बड़ी profit बना सकते हैं शेयर को बाई करने के बाद अगर कुछ समय के लिए वेट करते हैं तो भी। चलिए मैं एक और टारगेट आपको कंफर्म कराऊँ जो कि 934 की है। तो अगर आप इसमें वेट करते हैं थोड़े समय के लिए तो एक बड़ी profit निकाल सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है। तो इस तरह के शेयर्स मैं आपको लिए हमेशा लेकर आता रहता हूँ। वीडियो को एंड तक देखने के लिए अगर आपको कहीं कोई प्रॉब्लम हुई हो तो आप हमें कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। Thanks guys.